अज़े पत्ता कोफता करी बनाने वाले हैं उसके लिए इंग्रेडिन्स लगने वाला है वह है यह है अर्भी के पत्ते इसे टेरो लीफ भी सायद कहा जाता है इस टब्सक्राश्च लिए है और अर्भी के पत्ते लिए कर वाली इस तरह से चौप करके लिया है मुथाद में हमें यह बलमा कंग्रास्कीब चलके वाली वरत की, चलके वाली बड़ताम्ळों गाली है तो इसे हमने फॉर तुषाइ हाज के लिए वाटर में सोप कर के रख लिया है पानी में शिक्त गिख़ता है च्लके दाल शोप कर लखो ताघी हैं शोक लोट शोर पॉल्स होज्बे से वाल के भी है वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ तो आप मेरी चैनल पर दिख सकते हो तो फिर श्किन निकालने के बाद में हमारे चिलके निकालने के एड हमारी इस तरह की दाल तैयार हो यह भीग जाने के इस तरह से होती चिलके उतर जाएंगे अब इसे हमें ग्राइंड करना है उसके ब मस्टर सीट याण जीम सेट लिएंगा द्हन inclus तरप ने के बाद में हमें हमें ड suivितर मयडने के शिएंखलगर है उसके आड में हमें प्रुमिन सीट टर मटेंड होड़ी इसे बनाना बहुत आसान है और इसे बनाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ अगर आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब में ही किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए और बैल आइकम को क्लिक करके मेरी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपनी मोबाईल पी देखें, तो फ्रेंड मेरी यजी तूमेक टेस्टी तूइट रेसिट करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे इसका वाटर हम इसका पानी को अगर रेंगे और इसे हमें मिक्सर में ग्राइन कर लिया है और मिक्सर पोट में डाल चुके हैं अब इसे हम इसे पानी अगर लगता है पीसने के वख तो डालना वरना इसे ऐसे ही पीसो वरना ज्यादा गिला हो जाएंगा तो हमें कोक्ता बनाने में तक्लीप जाएगा तो फेंट अभी से घ्राइंड कर लेते हैं देखें हमने उड़की दाल को पीस लिया है अब हम क्या करेंगे हम एक अब हमने पानी रख दिया है अभी इसको हम ग्यास पर रख देते हैं और ये च्टीमर में हमने अजु-जु में आउई लगा के इसे घ्रीश कर लिया है अब हमारे कोपते बनाएंगे पहले हम पीसार में वरत की दाल लेंगे डिलेंगे अरभी के पत्ति जो हमने इक्दम बारिक चॉप करके रखा हुआ है। छे साथ अरभी के पत्ते लिए हैं और एक पाओ के करीब हमारी उड़त की दाल हाई अब इसमें हम डाल देंगे सॉल्ट एने की नमक, स्वाद के अनुसर हम नमक डालते हैं अभी हमारी जो कौफते वनारे उसके लाय कि हम इसमें नमक डा अब इसमें डाल देंगे रेड़ चिली पाउडर एने की लाल मीर्च पाउडर यह अब आपने मुताई कम ज्यादा कर सकते हूँ, नमक अपने मुताई के डाल के दालिए, उसके बाद में हम डाल देंगे धनिया पाउडर यह मैंAGती स्पून लेह हूं एम थोड़ अनिया काटी थी हम इसमें थोड़ी सी डालेंगे और थोड़ी सी फ्राइब करने के लिए रखेंगे यह सब डाल के अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और दाल थोड़ी से आप इने टाइटी पीस ना अगर ज्यादा गिली हो जाती है तो फिर कोपते अगर लगता है उड़त दाल में की पानी की जरुवत है तो एक से दो टेबल स्पून पानी डाल के आप इसे पीस सकते हो इसे अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसे हम साइड में करते है हमारा ये स्टीमर रखते है पास में और थोड़ असा पानी ही लेंगे हाथ में और हाथ थोड़ा सा हमारे पानी से गिला कर लेना है उसके बाद में क्योंकि उड़की दाले फ्रेंट हाथ में चिपक जाती है इसे आप ऐस तरह से इसके शेप आपको देना है इसे हम रखते जाएंगे इसे पहले आपको प्रेंट से जरू ट्राइ करके देखना इजी भी है और आप इसे कोक्ते आले इस तरह से स्टीम करके आप रख सकते हो दूसरे दीन भी आप बना सकते हो करें आपके श्टीम 我們 स्टीमर में जितने आती है उतने हम कोक्ते पहले बना लूति, हम रखकोने हो मैं चारी डालके इसे पहले स्टीम कर लूँगी देखिए अब हमारे पानी में बॉइल आ चुका है अच्छी तरह से अब इसमें हम हमारे कोक्ते रख देते इस्टीमर में करेंगे पंदरा से 20 मै्ट हमें स्टीम होनी देना है itt हम हम उप शुक्ते कर लेते लाफ पंदरा से 20 मीट करीब होती यह जीए को सब्सक्राइब फ्राइ अब कैसे आउगे जैसे हमारे फ़ह कश्ठों को हम चेक करते हैं चेक चेक करते हैं उसट्र exam के करते हैं Bobby का तरह यह बंद कर देते हैं इसे हम पूरी तरह से थंड होने देहें हैं यहां से OR इसे पूरी तरह थंड होने देंगे उसके बाद में मिसकें करूं यह ज़ी काफी अच्छे से हमारी कोसे थंड हो चुके और हमहीं इस त pana के पिस लेकिन मैं ऐसे सेलो फ्राइ करूंगी इस तरह से हमेरे पीसेश करना है हमें आप इसे थोड़ासा फ्राइ करके बहुत टेस्ति लगता है इसे आप शेलो फ्राइ करके एससे स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हूं अब हम इसको फ्राइ करते हैं जैलो फ्राइ करने के लिए हमने पैन में दो बड़े चमच्के करी पॉइल डाला फ्रेंड्स अब हमारा ओइल भी गरम चुका हो चुका है अब इसमें हमारे पोकते तलते हैं कि मीडिया माट पे इसे हमें फ्राइ करना है क्यादत तीज पाउर न रखे गया इसका हलका हलका गोल्डन कलर होने देना है हमें हलका हलका गोल्डन शुरू हो चुका है हुना इसे हम पल्टा देते हैं अलएगे और ऐसी में जो हमारा ओल बचे ह Dragons हम उसी में हमारी सबझी antibodies को व्र्य करेंगे इसे हमें इसी तरह से हलकी अलकी गोल्डन कलळम होना चुका हें आजए वजाए ये लिए और बाकी की हुआ कोकते हमें इसी तरह से दलना है इसी तरह से हमें इसे पल्टा पल्टा के जब तक कि इसकी कोटिंग हल्की सी क्रिस्पी न हो जाए और फिर हल्का सा गोल्डन और कलर आ जाएंगा फिर निकाल लेंगे थोड़ सी क्रिस्पी इसकी साइड होना चाहिए देखिए काफी अच्छे से कृस्पी हो चुक है अब इसे हम निकाल लेते हैं अब इसमें आइल डाल देंगे फ्ंट ही थोड़ा सा ही ओड़़्ा है ऑब इसमें हम एक बड़ा चमचच जसाओ of तो अच्छे से गरम अने देना है अब हम लेंगे मस्टर सीड और क्यूमिन सीड ये हाफ आफ ती स्पून जीरा और राई है ये डाल देते इससे फ्लटर होन देंगे अब इसमें डाल देंगे हमारी प्याज और हरी मीट जो बचा के रखेते हमने हमारी प्याज भी हलकी होने में आ चुकी है आप इस में डाल देंगे हमारा प्याज का पीस्ट अंयन पेस्ट साथ में एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट एन्हें अध्रक लहसुन का पेस्ट वो डाल देते हैं अब यह प्याज भी हमारा काफी अच्छे से भून चुका है अब गैस का पाउर हमने स्लो कर दिया है अब इसमें डाल देंगे हम रेट चिली पाउडर जो टेबल स्पून के करीब डाल रहे हूं आप अपने घर में जिस तरह से खाते उसके मुताबिक डालिए एक बड़ा ट अब इसमें हम डाल देंगे हमारा टमाट्टो पेस्ट जो हमने दो टमाटर मीडियम साइज के लिए कि उसका प्यूरी निप बनाए है इसे भी अच्छे से भूनना है गैस का पाउर बढ़ा देंगे जैसे कि आप देख सकते हो हमारे टमाटर डालनी के आद में टमाटर का पेस्ट ने भी अच्छे से ओल छोड़ना शुरू कर दिया है अब इस पीरेट में हम इसमें डाल देंगे दही तो फ्रेंड्स यह मीडियम दही है ज्यादा खटा नहीं है तो मैं इसमें दो टेबल स्पून के करीद दही डालू अच्छे से मिक्स करना है ताकि यह फटे न दो से तीन मिट तक भूनेंगे अब हमारे दही को डालने के आद में उसने भी ओल छोड़ चुका है अब इसमें हम डाल देंगे स्वात के अनुसार नमक हमारी ग्रेवी बनाएंगे उसके हिसाब से हम अभी नमक एट कर देंगे मैं दे टेबल स्पून के करीब डाले आप स्वात के अनुसार ही नमक डाले ओड़ा सहरा धनिया अब गैस का पाउर बड़ा देते हैं और इसमें हम पानी एट करेंगे इसमें और पानी आट करेंगे क्यांकि हमारे कोटे इसमें पकेए तो थोड़ा सा पानी हमें एक ग्लस ग्लास के करीब पानी अट किया क्याश्किया हमें ग्रेवी वाले बनानों अब इसे हमें बॉल होने देना है लेकिए अब हमारे ग्रेवी में बॉइल आ चुका है अब इसमें जो हमने कोफतों को सेलो फ्राइड करके रखा था उसे डाल देना है और इसे हम 10 मिट टक इसमें पकने देगे ढख देते हैं और इसे हमें पकने देना है इसले 10 मिट की करीब होते आ गया है काफी अच्छे से और इसका ग्रेवी भी ठीक होना शुरूग है इस तरह की आप ग्रेवी रखना क्योंकि थंडे होने के बाद में यह ज़्यादा गाड़ी हो जाती है बस अभी हम ग्यास का पाउर स्लो करके इसमें डाल देते हैं गरम मसाला जो हमने जब हाफ टी स्पून ड करें और क्याने डाल देते हैं और सर्विंग निकाल लें मिक्स करदेंगेlor फेस्टा कई childhood अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो की नीचे की लाइक की बटन को प्लिक कीजिए मेरी इस वीडियो रशीपी को शेर कीजिए और मेरी चैनल को सब्क्राइब करना ना बुले फ्रेंट्स आपको मेरी पिछली वीडियो कैसे लगी प्लीज मुझे like and subscribe to my channel and thanks for watching my channel thank you so much